Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, जुलाई अगस्त में सबसे ज़्यादा फूल देने वाले प्लांट्स के नेम एंड प्राइस आपके साथ शेयर करूंगी, इसलिए वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ।
हमारे जो गर्मियों के प्लांट होते हैं इस टाइम पर बहुत ही कम फूल देते हैं, वही फूल देते हैं जो ये वाला टेम्परेचर बर्दाश्त कर सकते हैं, क्योंकि जून जुलाई में सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ती है, सभी को पता है। तो ऐसे में अगर आपने ग्रीन नेट लगवाया हुआ है तो आपके प्लांट सेफ रह जाते हैं, अदरवाइज़ आपको दोनों टाइम अपने प्लांट के ऊपर शावर ज़रूर करना चाहिए ताकि उनकी पत्तियों को मॉइस्चर मिल सके और आपका प्लांट सेफ रह सके। फर्स्ट प्लांट हमारा सुदर्शन होता है। सुदर्शन प्लांट सर्दी में फूल नहीं देता, पूरे साल मतलब फूल नहीं देता, इसी टाइम पर फूल देता है और ये गर्मी को बहुत अच्छे से बर्दाश्त कर सकता है। तो आप इसे धूप पे भी रख सकते हो, छाया में भी रख सकते हो। आपको इसका एक प्लांट एट्टी रुपीज़ का नर्सरी में मिलता है, लेकिन इसी के पास से बहुत सारे बेबी प्लांट निकलते हैं, तो आप इन्हें निकाल निकाल कर अपने घर पर ईजी इसके न्यू प्लांट तैयार कर सकते हो। सुदर्शन प्लांट में आपको दस से पंद्रह दिन में एक बार खाद ज़रूर डालनी होगी। आपको वर्मी कंपोस्ट लेना है और उसी में दो चार डी ए पी के दाने लेने हैं, पानी में भिगा कर रख दीजिए। नेक्स्ट डे प्लांट की जड़ों में आपको डाल देना है ताकि आपके प्लांट पर अच्छी फ्लावरिंग हो सके। मधुकामिनी, मधुकामिनी के फूलों की खुशबू बहुत अच्छी होती है और ये प्लांट जल्दी से ख़राब नहीं होता, परमानेंट प्लांट होता है। आप इसे धूप में रखो, छाया में रखो, कभी ख़राब नहीं होता और इसके पत्ते भी पीले नहीं पड़ते हैं। ये प्लांट आपको 100 150 के समथिंग नर्सरी में मिलता है। छोटा प्लांट आपको मिलेगा, बड़े पोट में लगाइए तो आपके घर पर काफ़ी बड़ा ये हो जाता है, काफ़ी लॉन्ग टाइम चलने वाला प्लांट है। जीनिया प्लांट, तो जीनिया प्लांट का क्या होता है कि इसको आप पूरा दिन की धूप में तो मत रखिए, सिर्फ दो घंटे की अच्छी धूप मिल जाए ऐसी जगह रखिए। फूलों के कलर बहुत सारे होते हैं, ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ के आपको ये नर्सरी में भी इस टाइम पर मिल जाएंगे। और ये प्लांट भी आप सीड से और कटिंग से अपने घर पर आसानी से तैयार कर सकते हो। जी, इसका पुराना फूल हो जाए तो आप उसको कट कर दीजिए ताकि आपके प्लांट पर और ज़्यादा से ज़्यादा फूल खिल सकें। विंका प्लांट, विंका जो प्लांट होते हैं इनकी आपको दो तीन तरह की वैरायटी मिलती है। इनमें देसी प्लांट भी होते हैं, हाइब्रिड प्लांट भी होते हैं। मेरे सामने आप देख रहे हो ये हाइब्रिड हैं, ओनली फिफ्टीन फिफ्टीन रुपीज़ के आपको नर्सरी में मिल जाते हैं और बहुत सारे मिलते हैं। ये भी आपको एक से दो घंटे की धूप मिले ऐसी जगह रखने होते हैं। इनकी देसी वैरायटी आप कहीं पर भी रख सकते हो। बुगनविलिया प्लांट, बुगनविलिया सिक्सटी रुपीज़ से स्टार्ट होकर वन हंड्रेड, टू हंड्रेड तक, थ्री हंड्रेड तक मिलते हैं, क्योंकि इनकी बहुत सारी वैरायटी होती है, काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट इनके फूलों के कलर होते हैं और ये धूप को, गर्मी को ईजी से बर्दाश्त कर लेती हैं। इनमें जितना सूखापन रहता है उतनी ही ज़्यादा अच्छी फ्लावरिंग होती है। ये एक हाइब्रिड भी होते हैं, ड्वार्फ वैरायटी इनकी होती है, देसी होती हैं, तो आप इनको भी अपने टेरिस गार्डन के लिए रख सकते हो।
एंड कटिंग से आप इन्हें अपने घर पर इजी तैयार कर सकते हो। ये प्लांट मैंने कटिंग से ही तैयार किया हुआ है। ग्रोथ आप देख सकते हो कितनी बढ़िया हो रखी है। बुगनविलिया को हमेशा 10 से 12 इंच के पोट में लगाया करें। चंपा प्लांट, चंपा प्लूमेरिया भी बोलते हैं। वैसे तो ये सड़कों किनारे मंदिरों में बहुत खड़े होते हैं। आप चाहें तो कहीं से भी कटिंग ला कर लगा सकते हो। इजी टू ग्रो प्लांट है। इसकी कटिंग बहुत जल्दी तैयार होती है, लेकिन नर्सरी में भी आपको सिक्सटी से एट्टी रुपीज़ का ये प्लांट मिल जाता है। पूरा दिन की धूप को बर्दाश्त करता है, जल्दी से ख़राब नहीं होता, परमानेंट प्लांट है। कटिंग से ईजी तैयार किया हुआ मेरा ये प्लांट है। पेंटास, तो पेंटास जो होता है ये भी आपको ओनली सिक्सटी से एट्टी रुपीज़ का नर्सरी में मिल जाएगा, लेकिन आप इसको कटिंग से तैयार कर सकते हो अपने घर पर। इसको कुंडे टाइप के पोट में लगाइए, मतलब जो पोट जिनके ऊपर से फेस चौड़े होते हैं ऐसे पोट में, क्योंकि ये पोट में बिल्कुल भर के चलता है और दो से तीन घंटे की अच्छी धूप मिले आप ऐसी जगह पर रख दीजिए। फूलों के कलर इसके भी बहुत सारे आपको मिल जाते हैं। नेक्स्ट हमारा गमेलिना, गमेलिना फिनिफेंसिस बोलते हैं इसको। ये प्लांट जो होता है एक बेल होती है, इसे आप बोनसाई भी बना सकते हो, बेल की तरह फैला सकते हो, प्लांट की तरह भी प्रूनिंग कर करके रख सकते हो। ये आपको ओनली 80 से 100 रुपीज़ की नर्सरी में मिल जाएगी। गर्मियों में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करती है। इसके येलो कलर के फूल देखने में काफ़ी सुंदर लगते हैं। मैंने इसके पास ही सिर्फ एक स्टिक लगाई हुई है और उसी पर काफ़ी अच्छे से फैली हुई है, लेकिन इसमें कांटे बहुत होते हैं, इसलिए इस आप जब भी इसका वर्क करें तो थोड़ा बच के किया करें। नेक्स्ट हमारा टिकोमा। टिकोमा जो होते हैं इनके फूलों के कलर बहुत सारे होते हैं और काफ़ी वैरायटी इनमें होती हैं। मेरे पास येलो भी है, पिंक भी है और पर्पल भी है। तो टिकोमा आपको 150 का नर्सरी में मिलता है। ये धूप को बर्दाश्त कर लेता है, तो आप इसे पूरा दिन की धूप में रख सकते हो और कटिंग से इजी तैयार हो जाता है। लेकिन इसको भी आपको 10 से 12 इंच के पॉट में ही लगाना चाहिए, वेल ड्रेन मिट्टी तैयार करके 10 से 15 दिन में एक बार मिट्टी की गुड़ाई ज़रूर करनी चाहिए। मॉस रोज़ प्लांट, मॉस रोज जो होते हैं ये भी हाइब्रिड भी होते हैं एंड देसी भी होते हैं। इनको कटिंग से भी और बीजों से भी ग्रो करना आसान रहता है। तो इनको आप प्लास्टिक बोतल में, हैंगिंग पॉट में और धूप को भी ये बर्दाश्त कर लेते हैं। नर्सरी में ओनली फिफ्टीन फिफ्टीन रुपीज़ के आपको बहुत सारे मिल जाते हैं, लेकिन आप इसे अपने घर पर ईजी ग्रो कर सकते हो। एक गर्मी में ले आइए, नेक्स्ट गर्मी में खुद से ही बहुत सारे प्लांट इनके उग जाते हैं। आलमंडा प्लांट, तो आलमंडा प्लांट भी काफ़ी हार्डी प्लांट होते हैं और इनकी बहुत सारी वैरायटी होती है। फूलों के कलर भी अलग-अलग रहते हैं। इनमें आपको बेल भी मिलती हैं और प्लांट भी मिलते हैं। मैंने ये वाला प्लांट अपना कटिंग से तैयार किया हुआ है इस प्लांट से, तो आप इनको एयर लेयरिंग से भी तैयार कर सकते हो और कटिंग से भी। प्राइस की बात करें तो 150 200 तक ये आपको नर्सरी में मिल जाते हैं। बेल होती है तो आप इन्हें घर के बाहर बाउंड्री पर फैला सकते हो। डे लिली प्लांट, तो डे लिली जो होते हैं, लिलीज जो होते हैं, इनकी बहुत सारी वैरायटी होती हैं और ये सर्दियों में फूल नहीं देते हैं, इस टाइम पर बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं। अगर आपने मार्च में इनके बल्ब ग्रो किए होंगे तो अभी तक आपको फूल देंगे, अदरवाइज तो नर्सरी में तैयार प्लांट भी आपको 80 से 100 रुपीज़ तक मिल जाता है। फूलों के कलर काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। इन्हीं के पास से बेबी प्लांट निकलते रहते हैं, तो आप अपने घर पर न्यू प्लांट तैयार कर सकते हो। गोम्फ्रीना प्लांट, ये एक अकेला प्लांट ऐसा होता है, ऐसे तो बहुत सारे होते हैं लेकिन कुछ सर्दी के होते हैं, कुछ गर्मी के होते हैं। तो ये गर्मियों का एक ऐसा प्लांट है जो कि आपको इसके एक बार फूल खिलने के बाद कम से कम एक महीने तक फ्रेश दिखाई देंगे और कटिंग से सूखे हुए फूलों से ग्रो करना बिल्कुल आसान रहता है और ओनली ट्वेंटी रुपीज़ का आपको ये नर्सरी में मिलता है। परमानेंट प्लांट है, पूरा दिन की धूप को ईजी बर्दाश्त कर लेता है। एक्सोरा प्लांट, एक्सोरा काफ़ी हार्डी प्लांट होते हैं और इनकी भी बहुत सारी वैरायटी होती है। इनमें जो हाइब्रिड प्लांट रहते हैं वो जल्दी से नहीं टिक पाते, ख़राब हो जाते हैं। तो आप इन्हें सिर्फ दो से तीन घंटे की धूप मिले ऐसी जगह रख सकते हो। फूलों के कलर इनके बहुत सारे मिलते हैं और इन्हें भी आप आठ से नौ इंच के पोट में ही लगाया करें। और एक्सोरा जो होते हैं इनके फूल गुच्छों में खिलते हैं, फूलों का साइज छोटा होते हैं, है काफ़ी छोटा होता है फूलों का साइज। और इनके प्राइस की बात करते हैं तो सिक्सटी रुपीज़ से स्टार्ट होकर जो देसी प्लांट रहते हैं जिन पर रेड कलर के फूल होते हैं वो आपको सिक्सटी के मिलते हैं और जो ये हाइब्रिड होते हैं ये आपको one hundred, one hundred fifty, two hundred तक भी मिलते हैं। इन्हें कटिंग से ग्रो करना भी आसान रहता है।
सो नेक्स्ट प्लांट है हमारा लोरोपेटलम। ये एक लोरोपेटलम की वैरायटी है, बहुत ही खूबसूरत से रेड कलर पर इसके छोटे-छोटे फूल आते हैं। इस प्लांट को आप पूरा दिन की धूप में रखिए और ओनली एट्टी रुपीज़ का आपको ये नर्सरी में मिल जाएगा और पूरी गर्मी फूल देगा, धूप को बर्दाश्त करता है, छाया में भी रख सकते हो, धूप में भी। एंड इसको आप कम से कम दस से बारह इंच के पोट में लगाइए क्योंकि इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी निकलती है, कटिंग से इजी ग्रो करता है और इसको घना करने के लिए आप इसकी कटिंग भी कर सकते हो। मेरा प्लांट देखिए कितना घना हो रखा है, काफ़ी हार्डी प्लांट है। फूलों का साइज थोड़ा छोटा होता है, पंद्रह से बीस दिन में एक बार डीएपी के कुछ दाने इसमें ज़रूर से डालते रहिए तो आपकी प्लांट की ग्रोथ भी बहुत ही अच्छी रहती है। पानी स्प्रे करके डालते रहिए ताकि पत्तियां साफ रहें। हमेलिया, हमेलिया जो होता है इसके फूलों के साइज भी काफ़ी छोटे होते हैं, फूलों के कलर आपको इसमें बहुत सारे मिलते हैं। इन प्लांट को ज़्यादातर से हैज बनाने के काम में लिया जाता है। सड़कों किनारे आपने देखा होगा, अगर आपको कहीं से भी मिले आप कटिंग भी इस टाइम पर लाओगे तो इजी से कटिंग इनकी ग्रो कर जाती हैं और बहुत ही ज़्यादा फूल इन पर आते हैं। मेरे पास प्लांट तो ज़्यादा पुराना नहीं है ये, लेकिन इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो गई है। मैंने इसको कटिंग कर दिया था तो काफ़ी अच्छी इसकी ग्रोथ निकल कर आई है। मोगरा, मोगरा भी इस टाइम पर आपको फूल देने के लिए सबसे बेस्ट प्लांट है। इसकी आपको दो तीन तरह की वैरायटी मिलती है, इसमें वाइन भी होती हैं, प्लांट भी होते हैं। मोगरा के फूल भी हमेशा उसकी न्यू ब्रांच पर ही खिलते हैं, तो एक बार फूल आने के बाद आप उसको हल्का हल्का पिंच कर सकते हो। मोगरा के फूलों के खुशबू बहुत अच्छी होती है और आपको इनके प्लांट हंड्रेड रुपीज़ के नर्सरी में मिल जाते हैं, लेकिन आप इन्हें एयर लेयरिंग से, कटिंग से अपने घर पर तैयार कर सकते हो। पूरा दिन की धूप में रखिए। अडेनियम प्लांट, तो अडेनियम की बहुत सारी वैरायटी होती हैं, सिक्सटी रुपीज़ से स्टार्ट होकर आपको वन थाउजेंड तक मिलते हैं, क्योंकि अडेनियम की काफ़ी डिफरेंट वैरायटी होती हैं और इनको ग्राफ्टिंग के द्वारा एंड कटिंग के द्वारा और सीड्स के द्वारा इस तरीके से आप इनको ग्रो कर सकते हो। गर्मियों में फूल देने के लिए काफ़ी बेस्ट प्लांट है और काफ़ी हार्डी भी होता है। फंगस से सिर्फ ख़राब होगा, अदरवाइज़ जल्दी से ख़राब नहीं होता है। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो और पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर से कर दिया करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी गार्डनिंग।